बिक बॉस के घर में लाइब टास्क शुरू हुआ है और इस लाइब टास्क को लेकर जो डिटेल सामने आ रही है मैं हीनकुमावत फिल्म विंडो पर आपको बताऊंगी दरसल लाइब टास्क में रुबीना फाइल पढ़ रही है जो सबसे पहले बजर बजाएगा वो सदस्य एक घंटे के लिए वूट सलेक पर लाइब होगा उस सदस्य को एक घंटे तक ओडियन्स को एंटर्टेन करना है लेकिन एंटर्टेन्मेंट के दोरान कुछ नियम है जिनका ध्यान रखना है पहला नियम आप शब्दों का इस्तमाल नहीं दूसरा नियम इंग्लिश नहीं बोलनी है तीसरा नियम गाने नहीं गाने है तो बेक बॉस ने कहा है कि जैसे आप घर के अंदर एंटर्टेन करते हैं वैसे ही एंटर्टेन कीजिए गाने नहीं गाईए और आप शब्दों का इस्तमाल नहीं कीजिए और entertain करने के लिए नाचना, गाना, मिमिक्री करना जरूरी नहीं है आप entertainment में दूसरे सदस्य को involve कर सकते हैं लेकिन जब बजर बजेगा तब एक संचालक का भी एलान किया जाएगा और वो संचालक तैय करेगा कि किसने पहले बजाया और एक घंटे तक जब वो entertainment टास्ट चलेगा तो वो संचालक नज़र रखेगा तो इस तरीके से घर के अंदर live टास्ट शुरू हुआ है तो आप लोग भी जो है भूट सलेक पर जाकर live देख सकते हैं वोट कर सकते हैं और बेग बॉस ने ये साफ साफ कहा है कि आप एक घंटे तक इस पूरे entertainment टास्ट में live रहेंगे आपको वोट मिलेंगे कि कौन सबसे ज़ादा entertainer है तो ये एक poll होगा जो बाद में declare किया जाएगा कि किसको सबसे ज़ादा वोट मिले है तो अब जो है थोड़ी दिन में टास्ट शुरू हो जाएगा इसको लेगर कोई भी अपडेट आता है कि पहले किसने entertain किया बजर किसने बजाया संचालक कौन बना हम सारे अपडेट फिल्म इंडो पर लेकर जरूर आएगे